नमस्कार मित्रों, वेलकम ऑन कॉप्स एकेडमी. मैं हूं संदीप चंद्रवंशी। आज हम इंदौर संभाग के अंतर्गत जिस ज़िले को देखने वाले हैं वो धार ज़िला है। पिछली क्लास में हमने इंदौर ज़िले को देखा था। अब इंदौर संभाग के जो भी ज़िले हैं उनको एक एक करके हम देखते जाएंगे। तो धार ज़िले से संबंधित जो भी डाटा रहेगा उसे हम कवर करने वाले हैं। इसमें सबसे पहले हम धार ज़िले को मैप के माध्यम से देखेंगे। तो मैप में अगर देखें तो यहाँ आपका मध्यप्रदेश हो जाता है। अब मध्यप्रदेश के अंतर्गत धार ज़िले की स्थिति कहाँ पे है पहले उसे देखेंगे, फिर उसी स्थिति के आधार पे इससे संबंधित जो भी डाटा है उसे कवर करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, जो धार जिला है यहाँ मध्यप्रदेश के पश्चिमी हिस्से में आता है, या फिर अगर कहें तो पश्चिमी जो मालवा है उसका हिस्सा है धार जिला। इसको मध्यप्रदेश के मैप में देखें तो यहाँ आपका मध्यप्रदेश हो जाता है। तो मध्यप्रदेश का ये जो पश्चिमी हिस्सा है, पश्चिमी हिस्से की जब बात करें तो ये वाला रीजन, ये वाला जो रीजन है या पश्चिमी हिस्सा आ जाता है, तो इसमें हमारा धार जिला आता है। या तो इसको हम पश्चिमी भी मानेंगे या फिर थोड़ा सा दक्षिण पश्चिम भी मान सकते हैं। तो थोड़ा सा देखें, धार जिले की अगर सीमा की बात करें तो किन किन जिलों से लगती है, तो यहाँ देखें तो ये धार जिला हो जाता है। धार की सीमा उज्जैन, रतलाम, झाबुआ, अलीराजपुर, बड़वानी, खरगोन और इंदौर। देखिए एग्ज़ाम में क्या होता है, हमेशा कन्फ्यूजन करने के लिए हमसे पूछा जाएगा कि क्या धार जिले की सीमा, क्या धार जिले की सीमा महाराष्ट्र को टच करती है, तो टच नहीं करती है, क्योंकि यहाँ देखिए ये जो हिस्सा है यहाँ पे आपका बड़वानी आ जाता है। इस कारण धार जिले की सीमा महाराष्ट्र को टच कहीं से भी नहीं करती है। तो इसके एक बार फिर से जिले अगर देखें तो झाबुआ, अलीराजपुर, बड़वानी, खरगोन, इंदौर, उज्जैन और रतलाम, ये जो ज़िले हैं यहाँ हो जाएंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात है, धार जिले से होकर तीन नदियाँ बहने वाली है, नर्मदा, चंबल और माही। इसमें से जो नर्मदा और चंबल दोनों जो नदियाँ हैं सिर्फ यहाँ से प्रवाहित होगी, ऐसे प्रवाहित होती है। जैसे कि जो नर्मदा है वो ऐसे निकल जाती है और जो चंबल है वो यहाँ से ऐसे होते हुए निकल जाएगी। लेकिन जो माही नदी है, माही नदी का उद्गम स्थल यहाँ से धार से होने वाला है और यहाँ से होते हुए फिर ये ऐसे निकलती है। ठीक है, तो माही नदी धार जिले से उद्गमित हो जाएगी। नर्मदा और चंबल दोनों नदियाँ सिर्फ यहाँ से प्रवाहित होने वाली है। अब धार जिले से संबंधित जो चीज़ें हैं उसे कवर करेंगे। तो सबसे पहले परिचय से शुरुआत करेंगे। परिचय के क्रम में अगर देखें धार जिला मध्यप्रदेश के पश्चिमी, हमने थोड़ी देर पहले ही देखा था कि पश्चिमी मालवा क्षेत्र में स्थित है, जो कि बेरन की पहाड़ियों से घिरा हुआ। देखिए, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। पहाड़ी का नाम आया बेरन, तो बेरन की पहाड़ियों से धार आपका घिरा हुआ है। इसका जो प्राचीन नाम था वो धार नगरी था। इसकी स्थापना परमार राजा भोज ने की थी। परमार राजा भोज का नाम सभी ने सुन रखा है, बहुत विख्यात व्यक्ति है। तो इस तरह के जो क्वेश्चन है एग्जाम में पूछे जाएंगे। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि यही आपका लाइक, शेयर और सब्सक्राइब हमको अगले वीडियो के लिए प्रमोट करता है। आगे देखें, परिचय के क्रम में थोड़ा सा आगे बढ़े तो धार जिले की तहसील की अगर बात करें तो तहसील हो जाती है यहाँ पे धार, बदनावर, सरदारपुर, मनावर, धर्मपुरी, गंधवानी और कुक्षी, ये तहसीलें हो जाएगी। इसके बाद लिंगानुपात अगर देखें यहाँ का तो नौ सौ चौंसठ है, अर्थात एक हज़ार पुरुषों पे महिलाओं की संख्या कितनी हो जाएगी, नौ सौ चौंसठ हो जाएगी। साक्षरता की अगर बात करें तो 59 प्रतिशत। देखिए, साक्षरता, लिंगानुपात, घनत्व, ये जो चीज़ें हैं ये फैक्चुअल डाटा है और फैक्चुअल डाटा अधिकतर एग्जाम में पूछा जाता है, तो इनको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। आगे घनत्व अगर देखें तो घनत्व हो जाता है यहाँ का दो सौ अड़सठ। दो सौ अड़सठ मतलब प्रति एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में यहाँ पे जो व्यक्ति है उनकी संख्या कितनी हो जाएगी, दो सौ अड़सठ हो जाएगी। इसी तरह एससी अर्थात अनुसूचित जाति की बात करें तो 67 प्रतिशत, कितनी, six, sorry, six point seven प्रतिशत हो जाएगी। इसी प्रकार एसटी अनुसूचित जनजाति की जब बात करें तो एसटी हो जाती है यहाँ पे 55.9 प्रतिशत। देखिए यहाँ पे एससी और एसटी का जो प्रतिशत है यहाँ एग्जाम का पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो इनको थोड़ा सा इत्मीनान से देखिएगा। फिर से एक बार देख लेते हैं। धार जिले की जो तहसील है उसमें धार, बदनावर, सरदारपुर, मनावर, धर्मपुरी, गंधवानी और कुक्षी हो जाएगा। लिंगानुपात हमने देखा नौ सौ चौंसठ हो गया, साक्षरता 59 प्रतिशत हो गई, घनत्व हमने देखा दो सौ अड़सठ, अनुसूचित जाति 6.7 और अनुसूचित जनजाति डबल फाइव पॉइंट नाइन। अब धार जिले से संबंधित कुछ अन्य बातें वो अगर देखें तो बाघ की गुफाएं, बाघ की जो गुफाएं हैं वो एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो बाघ की गुफाएं बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगी। बाघ की गुफाएं धार में स्थित है। साथ में ये जो गुफा है ये अजंता और एलोरा, अब आपको कमेंट के माध्यम से बताना है कि जो अजंता और एलोरा की गुफाएं हैं ये कहाँ पे स्थित है, तो आपको कमेंट के माध्यम से ये ज़रूर बताना है। तो बाघ की गुफाओं का जो निर्माण किया गया है वो अजंता एलोरा की जो गुफाएं हैं उनकी तर्ज पे किया गया है। इसी क्रम में चौदहवीं शताब्दी के आसपास, देखिए अब यहाँ पे इतिहास से भी क्वेश्चन आएंगे, इतिहास से चीज़ों को हम लिंक करने की भी कोशिश करेंगे। मोहम्मद बिन तुगलक का नाम सभी ने सुन रखा है, तो मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा चौदहवीं शताब्दी में धार के किले का निर्माण करवाया गया था। कहाँ पे करवाया गया था? धार में करवाया गया था। किसका? धार के किले का। किसके द्वारा? मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। और अगर थोड़ा डीपली पूछेंगे तो पूछ सकते हैं कि किससे करवाया था, कि बलुआ पत्थर, जो लाल बलुआ पत्थर है उसके द्वारा धार के किले का निर्माण करवाया गया। अब एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन आता है फड़के स्टूडियो का। तो जो फड़के स्टूडियो है ये एग्जाम का पूछा हुआ है, तो इसकी डेट भी महत्वपूर्ण है, किसके द्वारा इसकी स्थापना की गई वो भी। तो फड़के जो स्टूडियो ये धार में है, 1933, 1933 में इसकी स्थापना की गई। किसके द्वारा? रघुनाथ फड़के के द्वारा। तो रघुनाथ फड़के के द्वारा फड़के स्टूडियो की स्थापना धार में की गई। नदियों की हमने बात की थी, तो नदियां थी नर्मदा, चंबल और माही। तो इसमें जो नर्मदा और चंबल थी, नर्मदा और चंबल सिर्फ यहाँ से प्रवाहित हो रही थी, लेकिन जो माही नदी है, माही नदी यहाँ से उद्गमित है। तो एक क्वेश्चन ये भी कवर होगा कि माही नदी का उद्गम स्थल कहाँ पे, कि धार से। आगे यहाँ के धार्मिक स्थल की बात करें, देखिए धार्मिक स्थल से संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, तो इनको अगर देखें तो प्रसिद्ध यहाँ के जो धार्मिक स्थल है या फिर धार जिले में जो भी धार्मिक स्थल है उनको अगर देखें तो प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थल हो जाता है मोहनखेड़ा। इसके बाद आती है भोजशाला। भोजशाला कहाँ पे है? धार में है। अब आपको कमेंट के माध्यम से क्वेश्चन बताना है कि जो भोजशाला है उसकी स्थापना किसके द्वारा की गई। आगे आता है कालिका माता मंदिर, अमझरा स्थित शिव मंदिर, लक्ष्मी नारायण चतुर्भुज मंदिर और बदनावर का शिव मंदिर। तो ये जो धार्मिक स्थल है इनको फिर से एक बार देख लीजिए। प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थल आपका मोहनखेड़ा में हो जाता है, इसके बाद भोजशाला हो जाती है, कालिका माता मंदिर हो जाता है, अमझरा स्थित शिव मंदिर, लक्ष्मी नारायण चतुर्भुज मंदिर और बदनावर का शिव मंदिर। दोस्तों हमने एक हमारा धार्मिक स्थल का, पर्यटन स्थल का भी एक वीडियो बना रखा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो उसे हमारे लिंक में जाके देख लीजिएगा। हमने वहाँ पे विस्तृत रूप से मध्यप्रदेश के जितने भी धार्मिक स्थल हैं उनका वीडियो अलग से बनाया हुआ है।
पर्यटन स्थल मांडू। देखिए मांडू का नाम सभी ने सुन रखा है। मांडू इंदौर से 90 किलोमीटर के आसपास पड़ता है। तो मांडू धार जिले में स्थित है। हम हमेशा कंफ्यूजन में रहते हैं कि इंदौर में है कि धार में, तो ये धार में स्थित है। तो मांडू जो है एक मतलब अच्छा खासा पर्यटन स्थल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ का जो प्राकृतिक सौंदर्य है वो इतना लुभावना है कि व्यक्ति उसको देखते ही आकर्षित हो जाता है। हम जब बारिश के टाइम में यहाँ जाते हैं तो यहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो बहुत ज़्यादा रोचक होता है। तो यहाँ पे कुछ महल भी है, उनमें आता है जहाज महल, हिंडोला महल, अशरफी महल, रानी रूपमती महल। उसके अलावा <clears throat> जो मांडू है, मांडू को सिटी ऑफ जॉय के नाम से जाना जाता है। तो सिटी ऑफ जॉय के नाम से किसे जाना जाता है, क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो मांडू को। इसके अलावा यहाँ पे बारह दरवाजे के नाम से भी है, वो भी मांडू के अंदर ही स्थित है। जिस यहाँ पे क्या बारह दरवाजे हैं, उसमें जो सबसे प्रसिद्ध दरवाज़ा है वो है दिल्ली दरवाज़ा। कौन सा? दिल्ली दरवाज़ा। तो दिल्ली दरवाज़ा कहाँ पे है? ये भी मांडू में ही है। आगे अगर देखें तो डायनासोर, देखिए डायनासोर जो है आज विलुप्त हो चुके हैं, लेकिन उनके कुछ जीवाश्म यहाँ पे संरक्षित हैं। तो जो डायनासोर पार्क है वो कहाँ पे हो जाएगा? धार में है। इसके लिए 2010 में 2010 में सरकार के द्वारा डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना की गई। तो डायनासोर आपका जीवाश्म उद्यान कहाँ हो जाएगा? धार में। कब? 2010 में। डेट भी हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाएगी। <clears throat> पीतमपुर, पीतमपुर एक महत्वपूर्ण औद्योगिक क्षेत्र है जो कि धार जिले के अंतर्गत आता है। यहाँ पे जो इंडस्ट्रियल एरिया बहुत अच्छे से डेवलप्ड हुआ है, इसी कारण इसे भारत का डेट्रॉइट भी कहा जाता है। साथ में यहाँ पे क्या होता है कि जो चार पहिया वाहन है, दो पहिया वाहन है, उनका निर्माण किया जाएगा। उसके अलावा भी यहाँ पे अन्य बहुत सारी इंडस्ट्री है। इससे क्या फ़ायदा होता है, हमारे जो राज्य है उसकी इकोनॉमिकल स्थिति में भी वृद्धि होती है। साथ में यहाँ पे बहुत से लोगों को रोज़गार भी मिलता है या फिर रोज़गार के अवसर भी लोगों को प्रदान होते हैं। तो भारत का डेट्रॉइट क्या हो जाएगा? पीतमपुर हो जाएगा। साथ में जो पीतमपुर है इसे पहला ड्राई पोर्ट भी कहते हैं। कौन सा पहला ड्राई पोर्ट क्या हो जाएगा आपका? पीतमपुर हो जाएगा। एक आता है सरदारपुर। सरदारपुर जो जगह है ये धार जिले में आती है। तो धार जिले में जो खरमोर पक्षी है, खरमोर पक्षी के संरक्षण के लिए सरदारपुर अभ्यारण्य का निर्माण किया गया। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो सरदारपुर अभ्यारण्य वो किससे संबंधित है, तो हम बताएंगे कि खरमोर पक्षी से। तो इस प्रकार धार जिले से संबंधित जो भी डाटा था उसे हमने आज की इस क्लास में कवर किया है।